हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे channel mathematics by Azad sir में स्वागत है। और आज हम आपकी छठी क्लास से आठवीं क्लास के लिए जो जनरल worksheet है, worksheet नंबर 92 बानवे करने वाले हैं, जो कि 16 जनवरी के लिए। यहाँ सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे, अपने अध्यापक का नाम लिखेंगे। अब देखिए पहला प्रश्न क्या कहता है इस worksheet में उठाइए, जनरल worksheet है, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों के लिए। कहते हैं नीचे दिए गए चित्रों में दर्शाए गए कार्यों को ध्यानपूर्वक देखकर हाँ या नहीं लिखकर बताइए कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बेटा कुछ चित्र आपको दे रखे हैं, उन चित्रों को देखकर हमें बताना है कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो बेटा ये पॉलीथीन में सामान ले रहे हैं, देखिए ये पॉलीथीन में सामान ले रहे हैं दोनों ही। तो पॉलीथीन में हमें सामान लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? हमें पॉलीथीन में सामान नहीं लेना चाहिए बेटा। तो क्या लिख देंगे यहाँ पर? नहीं, पॉलीथीन में सामान नहीं लेना चाहिए। ठीक है, अब ये बेटा ये चित्र देखिए, ये आपका कूड़ा करकट जो है कहाँ डाल रहे हैं बेटा? नदी में ना डाल रहे हैं। क्या हमें नदियों में या पानी में डालना चाहिए कूड़ा करकट? नहीं डालना चाहिए। तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा बेटा? नहीं। ठीक, अच्छा उसके बाद बेटा ये साफ सफाई कर रहे हैं, पॉलीथीन वगैरह उठा रहे हैं, देखिए बेटा ये झाड़ू लगा रहे हैं, तो हमें ऐसा करना चाहिए, हमें साफ सफाई करनी चाहिए। तो ये क्या आ जाएगा बेटा? हाँ, इसके लिए आ जाएगा हाँ। फिर से बेटा ये नदी में पानी डा नदी में पानी में कूड़ा करकट डाला तो हमें ऐसा करना चाहिए, तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक है बेटा। अब ये बेटा पॉलीथीन बैग की सब्जी लेकर आ रहा है अपने थैले के अंदर, ये अपने थैले में सब सामान लेके आ रहे हैं, तो अपने थैले में लेके जाना चाहिए हमें सामान लेने के लिए। तो ऐसा हमें करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? तो करना चाहिए। तो इसके लिए क्या आ जाएगा बेटा? हाँ। ठीक है, इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन बेटा हो जाएगा। अब देखते हैं बेटा प्रश्न दो क्या कहता है। कहता है नीचे दिए गए संकेतों के आधार पर उनके सामने सही उत्तर लिखिए। तो देखते हैं बेटा इसका दूसरा क्वेश्चन का ये है, कहता है नीचे दिए गए संकेत आपको हैं, उनके आधार पर आपको उसके सामने क्या लिखना है, आपको सही उत्तर लिखने हैं। तो देखिए बेटा पहला क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, दिल्ली में दिल्ली में जल के आपको बताना है प्रमुख प्राकृतिक स्रोत। दिल्ली में जल का प्रमुख प्राकृतिक स्रोत क्या है बेटा आपका? यमुना, यमुना नदी है, उसी से सभी को पानी मिलता है। ठीक है जी। और दूसरा देखिए बेटा, इससे हम इसमें हमारे लापरवाही के कारण प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। हमारी लापरवाही से प्रतिदिन क्या हो रहा है बेटा? हमारी यमुना नदी प्रदूषित होती जा रही है, प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, यानी कि क्या बढ़ता जा रहा है बेटा? प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। उसके बाद कहता है इसमें रहने वाले जीव हैं। अब बेटा नदियों में कौन से जीव रहते हैं बेटा? या रह सकते थे पहले या रहते थे, तो क्या कौन से बेटा? मछली। और कौन से जीव हैं बेटा? मेंढक।
और बेटा सांप भी रहते थे, मगरमच्छ भी रहते थे, ठीक है, सांप और बहुत सारे कीट, ठीक है बेटा, ये लिख सकते हैं आप यहाँ पर, ये हो जाएगा। उसके बाद कहता है जलीय जीवों और पर्यावरण के लिए जल की प्रदूषित स्थिति है। जलीय जीवों के लिए जो जल की प्रदूषित स्थिति कैसी है, बेहद ही खराब है बेटा, बहुत ही खराब है, बहुत ज़्यादा खराब, ठीक है। इसलिए आप जो है नहीं पनप पा रहे हैं चीज़ें, जो जलीय जीव है वो नहीं पनप पा रहे। तो कैसी स्थिति है बेटा, बहुत ही खराब स्थिति है। अब देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है। कहता है दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी का नाम लिखिए और अपने परिवारजनों के साथ इस बारे में चर्चा कीजिए कि हम इसमें बढ़ते हुए प्रदूषण की रोकथाम के लिए क्या कर सकते हैं और उन उपायों को लिखिए। तो देखो बेटा, जो दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी है वो है यमुना नदी, ठीक है ये। और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं बेटा, ना तो हम कूड़ा करकट उसके अंदर डालें, पॉलीथीन उसमें डालें और ना ही किसी और को डालने दें, ठीक है। ना ही हमें अपने जानवरों को उसमें नहलाना चाहिए, और अगर कोई नहलाता भी है तो हमें उसे क्या करना चाहिए, रोकना चाहिए, उसे समझाना चाहिए कि ये करना गलत है, इससे हमारी जो नदी है वो प्रदूषित हो रही है। तो देखिए बेटा इसका उत्तर किस तरह से हमने दिया है, ये देखिए आंसर बेटा, आंसर तीन है ये क्वेश्चन आंसर। तीसरे का आंसर देखिए बेटा ये क्या है, कहता है दिल्ली शहर की प्रमुख नदी यमुना है। क्या है बेटा, दिल्ली शहर की प्रमुख नदी यमुना है। इसको बचाने के लिए हम अपना विभिन्न तरीके से योगदान दे सकते हैं। जैसे नदी के पानी में हमें पॉलीथीन और कूड़ा कचरा ना तो डालना चाहिए और ना ही कूड़ा कचरा दूसरों को नदी के पानी में डालने देना चाहिए, ठीक है, इन्हें रोकना चाहिए यानी कि। और नदी के अंदर हमें पशुओं को नहलाना भी नहीं चाहिए, और यदि कोई ऐसा करता है दिखाई दे तो हमें उसे समझाना चाहिए कि ये करना गलत है, इससे नदी क्या हो रही है, प्रदूषित हो रही है, इससे जलीय जीवन प्रदूषित हो रहा है, जलीय जीवन नष्ट हो रहा है, ठीक है बेटा। तो इस तरह से आपकी आज की वर्कशीट पूरी होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना, और अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।